गुड गुड मॉर्नी वच्छो आई एम राई विरेंद्र क्लास तेंथ का जो मैं पहला चप्टर ट्रेंगिल के बारे में कुछ बताऊंगा जो आपकी चप्टर में हैं तेंथ क्लास में हैं पहला आपका चप्टर होता है थेल स्थिरम थेल स्थिरम जाने से पहले मैं दो च 200 फीगर और यहां पाहला हमारा दोची जो यह ट्यायरम रिक्वाइरमेंट होते हैं एक अंग्षिगर्स एंच दूसरा होता है टाथ पहला हम लोग जानेंगे एक इसा दोफीगर जिसका लिए जिसका सेप जो है और साइच ब्रावर हो यानि कहने कर दो त्रिएंगिल हम लेते हैं ABC या देवी सी यानि AB इचकल 2 सेंटीमेटर बीसी is झिट को थी सेंटीमेटर और AC इचकल 5 सेंटीमेटर दूसरा ट्रैंगिल है PQR, अगर इसका जो है, PQ जो है, 2 cm, PQ इसका 2 cm, Q, R इसका 3 cm, P, R इसका 5 cm, and AB equal to PQ, and BC equal to QR, and AC equal to PR, and exactly the copy of the, both triangles are the, ABC, is the exact copy of the triangle PQR, so that, we can say that, triangle ABC is congruent to triangle PQR, हम यहाँ जो प्रेट कली इसका उप्योग करते हैं, बच्चो, यानि कहें भी कि हेक्टरी में हम जाते हैं, तो कोई भी मसीन का component हमको बनाना रहता है, तो इसके इस चीज़ का जो हमको पूरा ध्यान के रखना पड़ता है, कि similar congruent figure, अगर congruent figures नहीं होंगे, तो वे हमारा जो है, जो है, दूसरे पार्ट में वह मसीन में जो है, या मसीन है, उसमें वह फिट नहीं होगे, इसलिए 1000 हो 1000 मसीन के parts बनते हैं, वह जहां उप्योग हम congruent figure कहीं करते हैं, हाँ बचो, अब हमें आपको similar figure, पहला मैंने आपको congruent figure के बारे में बताया, अब आपको मैं similar figure के बारे में बताऊँगा, similar or congruency में क्या है, दो figure तो एक होते हैं, लेकिन दोनों का dimension एक नहीं होते हैं, देखने में हो बहुँ एक जैसा लगे हैं, लेकिन दोनों को अलग-अलग रखता हैं, यानि आप इसको कर सकते हैं, geometric figure which have the same shape but different size are known as similar figures, यानि आप देख सकते हैं, एक जांपल में आप देख सकते हैं, एनि टू लाइन, एनि टू लाइन, सेग्मेंट और सिमिलर, इफ फाइब सेंटिमेटर, इक्वल टू, AB एक लाइन है, जिसका dimension आपको फाइब सेंटिमेटर दिया हुआ, जिसका length आपको फाइब सेंटिमेटर दिया, दूसरा figure है, टू सेंटिमेटर, इस दोनों figure को हम congrate नहीं करेंगे, इक हम congruent तभी हो सकता है, जब यहाँ PQ जो हमारा line है, जो हमारा line है, जो PQ है, दूनों similar line है, इनि टू rectangles are similar, यहाँ इनि टू rectangles are similar, similar हो सकते हैं, लेकिन यहाँ dimension दोनों का अलग-अलग है, अलग-अलग मानि क्या यहां जो है सेप तो हमरे देखने में एक जैसा लगता है लेकिन जो है साइज जो है अलग-अलग होती है अब सोचते होंगे बच्छे कि यह सिमलर ट्रेंगिल का हम सिमलर फिगर का उप्योंग हम कई से करते हैं आप कभी कभी जाईएगा तो कोई भी प्रेक्ट कली है तो बनाया जाता है जयानि जब मसीन को झाम निर्मान करने में हम जाते हैं तो पहले उसको टेस्टीच के लिए झाम था تौहाइते हैं यानि आपने बहुत वार देखे हhouगे ताज माल आप अग्रा में देखते हैं लेकिन यहाम घर यहां कहीं भी देखते हैं तो देखने में यहिसा लगता है यानि काहने कर थो गपैर एक सिmmillar Leather Tea होती है MEN HOAHU-BAHU जो नहीं होता है लेकिन उसकी dimension वहर नहीं होतीendo लेकिन देखने में एक समान लगता है तो यह जो है स्मिलर फिगर होती है हाँ बच्छो अब जो मैं आपको स्मिलर पॉलीगन के बारे में बताने जा रहा हूँ अब देखें स्मिलर पॉलीगन क्या होता है कब हम किस पॉलीगन को हम स्मिलर कर Development Polygons में आपको क्या होता TRIANGLE से लेकर स्टार्टिंग क्या होता TRIANGLE होता है और जो है TRIANGLE हुआ RECTANGLE हुआ इस अब जेतने भी आते हैं आपको जो है Polygons में आते हैं Two polygons are set to be a similar कभ दो polygons हमारा similar हो सकता है इसलिए कह सकते हैं क्या है कि कभी भी जो polygons हमारा similar होने के लिए दो हमारा condition जो है पूरा ही जरूरी होता है उस condition अगर वह दोनों condition अगर fulfill नहीं होगा कोई भी figure हमारा polygon जो है आपका similar polygons में नहीं आएंगे two polygons are set to be similar if their corresponding angles are equal यदि उनका corresponding angles are equal यानि कहने करते हैं A, B, C यानि angle A बरावर angle P और angle B बरावर angle Q और angle Q और angle C बरावर angle R अगर इस तीनों angle अगर बरावर होंगे तो जान लिए कि वह polygons हमारा similar होगा दूसरा condition है the length of their corresponding sides are proportional अगर जो हमारा side का जो हमारा proportional होगा तो हमारा ये ट्रेंगल जो है तो हमारा ये ट्रेंगल ये सिमिलर होंगे जैस लेग यह ने पीक्यू पीक्यू बाई क्यू आर पीक्यू बाई a b equal to q qr by b c equal to pr by a c कि हम बच्चो अब मैं आपको थेल स्थिर्म के बारे में बताऊंगा कि क्या थेल स्थिर्म क्या है यह थेल से कोई भी तिर्भुज में उसकी एक भुजा के समानंतर कोई रिख्या खेची जाए और यह वह रिखा यादि तिर्भुज के अदर दो भुजाओं को दो विभीन बिंदों पर पाट कारती है तो उन भुजाओं का जो है रेशियो जो है अनपात जो है एक समान अनपात में होता है समान अनपात में होता है यानि कोई भी ट्रेंगिल्स है यानि एबी सी एक ट्रेंगिल है इसके समानंतर दी एक जो है साइड घीची गई है जो AB और AC को जो दो बिभीन बिंदू D और E बिंदू पर काटती है तो यानि कहने कारते है AD by DB equal to AE by AC होना चाहिए इसी को हम थेल स्थिरम कहते हैं यानि इफ ए लाइन इस ड्राउन परले तो वन साइड ऑफ ट्रेंगिल तो इंटर्सेक्ट द अधर तो साइड इन डिस्टिंग्स पॉइंट दिन द अधर तो साइड इन डिवाड़ेट इन द सेम रिश्यो अब यहां देखेंगे यहां क्या दिया हुए हमारा इसमें दिया रहा है कि यह लाइन इस ड्राउन परले तो वन साइड ऑफ ट्रेंगिल मैंने गिविन एट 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 पॉइंट एट इन रिस्पेक्टिब लिए हां तो अब आपने जो है देखा क्या हमारे क्या है एबी से हमको प्रूफ क्या करना है एडी बाइड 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 बी डी बाइड बी अब हमको इसके लिए कंस्ट्रक्शन क्या करना होगा कोई प्रूफ करने के लिए हमको कंस्ट्रक्शन का सहरा देना होगा यान ज्वाइड बी बी को हम ज्वाइन करेंगे and CD and draw EL EL perpendicular to AB and DM perpendicular to AC प्रूफ यहां लिखेंगे हम प्रूफ करेंगे कैसे करेंगे तब इसमें हमको ध्यान देना है कि पहला ratio देखना है A D by D B हमको देखना है इसको निकानने के लिए हमको ऐसा construction लेंगे triangle से जो है हमको ध्यान में देना हो कौन-कौन से triangle से हमको यह दोनों ratio आ सकते हैं यानि compare करने के लिए हम इसा ratio लिया जाते हैं यानि हम पहला triangle लेंगे A D area of triangle A D E यानि A D E यह perpendicular L is a perpendicular line so that area is 1 by 2 A D into E L we know that area of triangle is 1 by 2 into base into height अब यहां लेंगे area अब दूसरा triangle हम क्या लेंगे area D B E यानि height of this triangle is L E यानि area of D B E equal to 1 by 2 into D B into E L अब ratio दोनों triangles का हम ratio निकालेंगे area of triangle A D E by area of triangle A D E equal to 1 by 2 A D into E L 1 by 2 D B into E L यानि E L E L जो हमारा subject हो जाएंगे 1 by 2 1 by 2 हमारा जो है कर जाते हैं तो यानि A D by D B इसको हम मान लेंगे first equation हां तब देखें आप जो जो क्या है अब फिर क्या हमको करना है again area of triangle अब क्या करेंगे again area of triangle A D E equal to area of triangle A E D यानि 1 by 2 into A E into D M अब निकालेंगे area of triangle E C D यानि E C D height is D M यानि 1 by 2 base is E C तो 1 by 2 into E C into D M अब क्या करेंगे दोनों triangle का हम ratio निकालेंगे यानि area of triangle A D E area of triangle E C D equal to 1 by 2 A E into D M 1 by 2 E C into D M D M is the same this is the consider this is the second equation अब यहां बोत equation में जैसे यहां देख रहे हैं कौन-कौन equation है equation first और equation seconds में हम देखते हैं कि जो है दो triangle तो हमारे equal है triangle A D E equal to हमारा है triangle A E D फिर जो हमारे दो triangle जैसे A D E यहां दो triangle हमारे हैं A D E triangle यहां हमारे के है triangle D अब यहां देखेगा triangle D B E and triangle E C D being the same base D E and same base D E and between the same parallel line line D and B C so the triangles area of the triangles is D B E equal to area of the triangle E C D मने कि area of triangle D B E D B E equal to हमारे क्या हो जाएगा angle जो है area of triangle D B E D B E हमारे जो है D B D B E D B E equal to area of triangle E C D है अब यहां दोनों समिकरन को एक साथ मिलाएंगे तो देखते हैं कि area of triangle A D E by area of triangle D B E equal to area of triangle A D E and area of triangle E C D so that AD by DB equal to AE by EC यहां आपका THELS तर्म जो है प्रूप करता है किसी भी चीज़ को दोना THELS जो है ऐसे mathematics जो थे जो ने दो similar of the triangle के इस बारे में जो उसको practically प्रूप किये हैं जिसका जो है इस theorems का जो है बहुत से जो है machinery parts या जो भी है उसके निर्मान में इसका जो है किया जाता है यहां जो नहीं है लेकिन higher study या जो practically हम लोग करते हैं तो किसी machinery या किसी भी design के लिए जहां इसका उप्योग किया जाता है कि इसको हम कैसे कर सकते हैं कैसे उसको प्रूप कर सकते हैं बस बचो इसके बाद जो भी जो आपको मिलेंगे उस बाद जो है next problem जो हम इससे समंधि जो है जो हम नेक्स्ट के अच्छा में जो है कलास में आपको जो है बताएंगे thanks you